नमस्ते। लास्ट वीक हम लोगों ने देखा था कि Corn होता क्यों है और उसे ना होने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं और Corn के टाइप्स क्या होते हैं। और आज हम लोग देखेंगे कि ये जब Corn हो जाता है तो ट्रीटमेंट के क्या-क्या ऑप्शंस अवेलेबल है और घर पे करने लायक क्या चीज़ें हैं जिससे हम लोग Corn से छुटकारा पा सकते हैं। तो जब ये Corn होता है तो उसका अंदर का पार्ट वो usually kind of dead part होता है या बहुत ड्राई पार्ट होता है, और वो जो ड्राई पार्ट होता है वो आजू बाजू के सॉफ्ट पार्ट पे प्रेशर क्रिएट करता है, इसलिए उसमें इतना दर्द महसूस होता है। और जब हम लोग चलेंगे या उसके ऊपर प्रेशर देंगे तो ये प्रेशर बढ़ता है और इसकी वजह से दर्द भी बढ़ता है। तो इसको ना होने के लिए क्या कर सकते हैं और अगर ये होता है तो क्या कर सकते हैं। सबसे पहली बात है कि ये Corn ना होने के लिए क्या कर सकते हैं। तो जो जो हम लोगों ने कारण डिस्कस किए उन चीज़ों का अगर हम लोग अवॉइड करेंगे तो Corn होने की समस्या ना के बराबर होगी। यानी हमारे जूते कंफर्टेबल होने चाहिए, प्रॉपर शेप के होने चाहिए, उसके ऊपर जो हमारा पैरों का प्रेशर है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होना चाहिए। जूते पहन के एक व्यक्ति को कंफर्टेबल महसूस होना बहुत ज़रूरी है। अगर हमारे पैरों में कोई डिफॉर्मिटी है या कोई उंगली में डिफॉर्मिटी है तो हम डॉक्टर से जाके उसे करेक्ट करने की कोशिश कर सकते हैं। खड़े होते वक्त हमारा जो बैलेंस है या जो प्रेशर है पूरे बॉडी का या वज़न है वो दोनों पैरों पे इक्वल आ रहा है, वो भी ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। लेकिन अगर Corn हो ही गया है तो हम उसके बाद भी कुछ चीज़ें ज़रूर कर सकते हैं। अच्छे कंफर्टेबल जूते यूज़ करना ज़रूरी है। साथ में ही चप्पल या जूते के बीच में या नीचे हम लोग सॉफ्ट कुशन डाल सकते हैं जिसकी वजह से पेन और प्रेशर कम होगा। इसके अलावा मेटाटार्सल पैड्स अवेलेबल होते हैं, सिलिकॉन के टो रिंग्स और सिलिकॉन के कुशन्स भी अवेलेबल होते हैं जो फुटवेयर में अगर हम लोग नीचे डालेंगे तो Corn की तकलीफ कम हो जाती है। दवाइयों के अलावा और एक वे है जो हम लोग घर पे कर सकते हैं और जिससे कुछ कॉर्न्स में हमें फ़ायदा हो सकता है। हमें पैर को थोड़े से गुनगुने पानी में पाँच से दस मिनट के लिए सोक करना चाहिए, भिगोना चाहिए और उसके बाद जो भी अवेलेबल स्क्रबर्स है या सैंड पेपर है उसे हाथ में लेके जहाँ पे Corn है उस पार्ट को हल्के हाथ से पाँच मिनट के लिए स्क्रब कर सकते हैं। इसकी वजह से ऊपर का जो हाइपर केराटिनाइज लेयर है वो निकल जाएगा और Corn धीरे धीरे कम होने में या सॉफ्ट होने में मदद होगी। बाद में पैर को सुखा के थोड़ा सा मॉइस्चराइजर क्रीम याद से अप्लाई करना है। ये हर दो से तीन दिनों के बाद रिपीट करने से कई हद तक Corn की समस्या चली जा सकती है। लेकिन इसके बाद भी अगर Corn बचता है या वो बहुत बड़ा है या बहुत पेनफुल है तो कुछ मेडिसिन्स डेफिनेटली मार्केट में अवेलेबल है। ये जो भी मेडिसिन्स है जैसे कि ऑइंटमेंट हो गया या Corn कैप हो गया, उसमें salicylic acid, urea, ammonia lactate ऐसे कुछ दवाइयाँ होती है जो Corn के पार्ट पे जहाँ पे Corn हुआ है वहाँ पे अप्लाई करने की वजह से Corn जो है वो सॉफ्ट बन जाता है और धीरे धीरे वो सॉफ्ट होके निकल जाता है।
लेकिन ध्यान रहे, अगर आपको डायबिटीज़ है या आपको कोई भी पेरिफेरल न्यूरोपैथी है, यानी कि आपके पैरों में सेंसेशंस बहुत कम है, तो ये सारी चीज़ें घर पे यूज़ करने से पहले आपको डॉक्टर से बात करना, सलाह लेना बहुत ही ज़रूरी है। अभी लास्ट ऑप्शन आता है ट्रीटमेंट का, वो है सर्जरी। कभी कभार जब बहुत CORN बड़ा है या ये सारे रेमेडीज़ करने के बाद भी अगर CORN नहीं निकलता है तो हमें CORN की छोटी सी सर्जरी करके CORN को निकालना पड़ता है। तो याद रखिए, CORN कोई भी कांटा चुभने के वजह से या चीज़ चुभने के वजह से नहीं होता, तो हमारे बॉडी का जो पैरों पे प्रेशर होता है वो ठीक से ना होने के वजह से CORN होता है। CORN ना होने के लिए प्रेशर को ध्यान देना, अच्छे फुटवेयर यूज़ करना बहुत ज़रूरी है और जब CORN हो जाता है तो उसको स्क्रब करना, मेडिसिन यूज़ करना ज़रूरी है, लेकिन साथ ही में डॉक्टर से सलाह लेना भी बहुत ज़रूरी है। हम लोग फिर मिलेंगे। Take care.